अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं कि ठीक होंगे। गाइस आज हम ADCP और Ms clinical psychology के टेस्ट के लिहाज से बात करेंगे, जो कि Riphah international university Gulberg green campus के लिहाज से जो है वो होगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और किस सब्जेक्ट के ऊपर जो है वो बेस होते हैं, लाइक साइकोलॉजी में किस सब्जेक्ट के बेस के ऊपर वो questions बनकर आते हैं, ठीक है, और किस तरीके के होते हैं, और Interview के questions के बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले ये सैम्पल पेपर है, इसे आप देख लें, इससे थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से जो है वो questions आएंगे। जैसे कि यहाँ पर उन्होंने तो उसे दो या तीन दिए हुए हैं, लेकिन थर्टी टू फोर्टी मार्क्स का I think जो है वो क्वेश्चन एम सी क्यूज़ होते हैं एंड लॉन्ग questions भी होते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, अब किस तरीके के questions होते हैं, ज़्यादातर जो है एबनॉर्मल साइकोलॉजी, सॉरी किस सब्जेक्ट से होते हैं, वो एबनॉर्मल साइकोलॉजी और clinical psychology से questions होते हैं, ठीक है। जैसे कि clinical psychology से अगर हम questions जैसे आते हैं, जैसे एक असेसमेंट क्या होती है, ठीक है, और Interview क्या होता है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट आप कैसे बनते हो, ठीक है, और इस तरीके से अगर आप बात करें कि मेंटल रिटार्डेशन क्या होती है, वैसे ये तो एबनॉर्मल साइकोलॉजी से भी आता है, बट मेंटल रिटार्डेशन क्या है, ठीक है। उसके अलावा what is mental retardation, पहले मेंटल रिटार्डेशन कहा जाता था, अब इसे क्या कहा जाता है, ठीक है। उसके अलावा psychology is the study of mind, behaviour और व्हाट, तो इस तरीके से भी एम सी क्यूज टाइप क्वेश्चन आता है। टैड टेस्ट क्या होता है, रोशा टेस्ट क्या होता है, एक्सोन क्या है, डेंड्राइट्स क्या है, पीका कौन सी बीमारी है, जैसे आएगा what is pica, eating जो है वो uh, इस तरीके का ऑब्जेक्ट या इस तरीके की चीज़ खाना जो कि खान खा, नहीं खानी चाहिए वो है, जैसे कि पेंट खाना, ईटिंग पेंट पेंट is पीका और ईटिंग डर्ट is पीका, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। पियाजे थ्योरी के बारे में आ सकता है कि पियाजे थ्योरी थ्योरी जो है वो क्या थी, ठीक है, उसका प्री ऑपरेशनल थिंकिंग कैसी आ, में क्या था, ठीक है, क्लासिकल कंडीशनिंग क्या थी, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग क्या थी, ठीक है। और इससे किसी भी क्वेश्चन आ सकता है कि चाइल्ड अगर इमिटेट करता है बिहेवियर अपने पेरेंट्स से तो वो क्या होगा, लाइक ऑब्जर्वेशनल लर्निंग होगी या लर्निंग होगी, वो क्या होगा, तो इस तरीके से भी एम सी क्यू क्वेश्चन आ सकता है। उसके अलावा सिगमंड फ्रॉइड के लिहाज से क्वेश्चन आ सकते हैं, ये जो है ना ये इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादातर रिपीट होते हैं, ठीक है। सिगमंड फ्रॉइड कौन था, उसने जो है क्या एक्सपेरिमेंट किया था या किसके ऊपर काम किया था, और साइको एनालिसिस साइको एनालिसिस किसका था, ठीक है। उसके अलावा एरिक एरिक्सन का जो है ये तो उसमें दो तीन क्वेश्चन इस तरीके से आए हुए थे कि उसके स्टेजेस क्या थे, कि जैसे फर्स्ट स्टेज वर्सेस कौन सी स्टेज, इस तरीके के उसके नाम आए हुए थे कि इसकी कौन सी जो है वो स्टेजेस थे, ठीक हो गया। उसके अलावा रिसर्च और सैम्पलिंग के लिहाज से भी आया हुआ था कि what is sampling, research क्या, लाइक रिसर्च से based question, what is random sampling, what is reliability, what is validity, इस तरीके से भी questions आपके जो है वो आ सकते हैं। उसके अलावा जो questions आए हुए थे वो थोड़े से इस तरीके से भी थे, लाइक फिनोटाइप्स क्या होते हैं, ठीक है, फ्रंटल लोब जो होती है, like greatest change from puberty कहाँ से जो है वो चेंज आता है, तो फ्रंटल लोब से। तो इस तरीके से भी आपके questions आ सकते हैं। मेन जो है जो आपने फोकस करना है वो यही है कि आपने अपनी क्लिनिकल और अबनॉर्मल साइकोलॉजी को थोड़ा सा फोकस करना है और उसमें आ सकता है जो भी चीज़ें आपकी, जैसे कोई बीमारी के लिहाज से पूछा जा सकता है, थ्योरीज़ के बारे में पूछा जा सकता है, थेरेपीज़ के बारे में पूछा जा सकता है, like classical conditioning, operant conditioning, Sigmund Freud के बारे में, और भी जो हमारे जो थे जैसे कि वाटसन, स्किनर, इनके लिहाज से, डॉग एक्सपेरिमेंट के लिहाज से भी questions आए हुए थे। तो ये मेन चीज़ें हैं, इस तरीके से जो है ना आपका आ सकता है, ठीक है। और अगर एबनॉर्मल साइकोलॉजी के बारे बा, बात की जाए तो उसमें जो टेस्ट होते हैं, मेन टेस्ट है TAT test, Rorschach test, anxiety test, B D I test, इस लिहाज से भी questions आ सकते हैं। और उसमें जो भी बीमारियां हैं जैसे सिज़ोफ्रेनिया या डिप्रेशन, उसके लाइक चंद आ सकते हैं, जैसे कि जो है जैसे मैंने आपको बताया कि पीका की बीमारी के बारे में पूछा कि अगर ईटिंग जो एडल्ट है वो पीका है या नहीं है, ये क्या है, तो इससे से एम सी क्यूज़ आ सकता है, ठीक है। तो ये तो आपके आपको आइडिया हो गया कि किससे किससे आपके M C Qs type questions आते हैं। अब लॉन्ग questions में किस तरीके से होता है, लॉन्ग क्वेश्चन में ज़्यादातर वो जो देते हैं ना, एक पूछते हैं कि आपकी स्ट्रेंथ, जैसे यहाँ पे जो क्वेश्चन लिखा है ना सेम इसी तरीके से क्वेश्चन आया हुआ था, एक स्ट्रेंथ एंड वीकनेस वीकनेसेस के लिहाज से, ठीक है, कि अगर आप अपनी लाइफ में जो है वो करते हैं तो आपकी कौन सी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस, ये आप अपने लिहाज से जो भी आपका है ना आप इसको कर सकते हैं, ठीक हो गया। उसके अलावा एक और था कि आपने जो है वो एक पर्सन बनाना है, एक हाउस बनाना है और एक ट्री बनाना है, ठीक है। एच टी पी का बेसिकली उन्होंने ये क्वेश्चन दिया हुआ था और अलग अलग पेज पे बनाना है, तो उसी तरीके से बनाना है जिस तरीके से उन्होंने कहा हुआ है, हाउस, ट्री और पर्सन, ये आया हुआ था, स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस के बारे में आया हुआ था। उसके अलावा एक और क्वेश्चन जो लॉन्ग में आया हुआ था वो ये था कि आपने ADCP को क्या क्यों चूज़ किया और आप इससे क्या लाइक हासिल करना चाहते हैं और क्या आप चाहते हैं। लाइक जैसे मैंने लिखा कि ADCP को मैंने इसलिए चूज़ किया क्योंकि मुझे इमोशनल हेल्थ को या इमोशंस को पढ़ने का शौक़ है, तो इसलिए मुझे इमोशनल हेल्थ काउंसलिंग करने के लिहाज से मैंने ADCP को चूज़ किया, तो ये भी आप कर सकते हैं। अब Interview के questions जो हैं वो किस तरीके से आते हैं कि interview questions में आपसे पूछ सकते हैं कि okay interview okay interview questions में ओके सो Interview के questions जो है वो किस तरीके से आ, हुए थे। अच्छा, सबसे पहले तो Interview जब हुआ था तो आपने घबराना नहीं है, आपने जो है वो Interview के लिए आ, जो है वो जिस दिन टेस्ट हो गया था उसके आफ्टर थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के बाद उन्होंने जो है वो लैब में बुला के जो है वो Interview दिया था और उसमें सिर्फ एक मैम ही थी जिन्होंने मुझसे कुछ questions किए थे। वो कुछ questions इस तरीके से थे कि मुझे आप बताएं कि आपका नाम क्या है और आपने कहाँ से जो है वो अपनी फर्दर जो प्रीवियस स्टडी थी सॉरी वो की है, और उसके अलावा <clears throat> आपने जो है वो सबसे पहले मुझे ये बताएं कि इंटर्नशिप की है या रिसर्च। तो मैंने उन्हें बताया कि मैंने इंटर्नशिप की है क्योंकि अगर मैं रिसर्च बोलूँगी तो वो मुझे उस लिहाज से questions करेंगे, क्योंकि मैंने इंटर्नशिप की थी तो मैंने वही बोला और मुझे उन्होंने उन्होंने उसी लिहाज से questions किए, ठीक है। तो मैंने उनको कहा कि मैंने इंटर्नशिप की थी और इंटर्नशिप में उन्होंने उन्होंने पूछा कि आपने कौन से केसेस लिए थे, तो मैंने उनको बताया कि ओ सी डी का एक केस था और डिप्रेशन का। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि ओ सी डी क्या है, तो फिर मैंने उन्हें बताया उसके ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। अच्छा, उसको उसको मेजर करने के लिए हम कौन सा स्कूल यूज़ कर स्केल यूज़ कर सकते हैं, टेस्ट या ले ब्राउन स्केल। उसके अलावा जो है वो आपको जो है वो ओ सी डी में उसके क्या सिम्टम्स उसने शो किए थे, तो मैंने उनको वो भी बताया। फिर उन्होंने डिप्रेशन का पूछा, डिप्रेशन क्या है, और फिर उन्होंने मुझसे ये भी पूछा कि परसिस्टेंट डिप्रेशन और डिप्रेशन में क्या फ़र्क है। लाइक परसिस्टेंट जो था वो टू इयर्स का था और जो नॉर्मल डिप्रेशन था वो वीक्स का था। उसके अलावा क्वेश्चन था कि एपिलेप्सी में और नॉन एपिलेप्टिक सीज़र में में क्या फ़र्क है ना। तो मैंने उनको बताया कि एपिलेप्टिक सीज़र जो होते हैं उसमें आपके जो है वो टेस्ट के अंदर पता चल जाता है, नॉन एपिलेप्टिक में टेस्ट में पता नहीं चलता है। जो स्कैन होता है ई ई जी स्कैन, उसमें पता भी नहीं चलता है। और दूसरा ये है कि वो जो होते हैं वो रिलेटेड टू स्ट्रेस या इससे रिलेटेड होते हैं और जो है वो अब ई ई जी भी इसमें नॉर्मल आता है, ठीक है। और नॉन एपिलेप्टिक में और एपिलेप्टिक में जो है ई ई जी नॉर्मल नहीं आता है, ठीक है। और उसमें और उन्होंने जो questions किए वो ये थे कि जो है वो जो आपने इंटर्नशिप की थी उसमें आपका एक्सपीरियंस कैसे रहा, आपका जो है वो ओवरऑल कैसे था। तो मैंने उनको वही बताया। तो उसके बाद उन्होंने जब मुझे कहा कि ठीक है आप जा सकती हैं, बस यही था। और उसके बाद जो है फिर मैं मुझे कॉल आ गई थी कि आप आप अपनी क्लासेस अटेंड करने के लिए आ जाएँ, ठीक हो गया। तो उन्होंने कोई ऐसे रिज़ल्ट वगैरह तो नहीं बताया था, लेकिन उन्होंने कहा था कि आप पास हो गए हैं, नाम आ गया है लिस्ट में, तो आप आ जाएँ। तो इस तरीके से हुआ था questions आंसर एम सी क्यूज़ इस तरीके से हुए थे और लॉन्ग क्वेश्चन इस तरीके से थे और Interview फिर इस तरीके से हुआ था, क्योंकि हमारा जो उस टाइम बैच था वो थोड़ा सा उन्होंने जो है वो जल्दी जल्दी किया था, तो उन्होंने फ़ौरन ही कॉल वगैरह कर दी थी कि आप क्लासेस लेने के लिए आ जाएँ, ठीक हो गया। तो ये तमाम जो था टेस्ट और Interview और इससे रिलेटेड था। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आई होगी और जो है वो आपको आइडिया हुआ होगा कि किस तरीके से जो है वो इसको अटेम्प्ट करना और किस जो है वो एरियाज़ में ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ गई। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।